नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का यह वीडियो आपके यूपी टेट एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में आज हम सामाजिक अध्ययन के कुल 60 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों यह previous ईयर का पेपर है, आप सभी लोग इसे ध्यान से देखिए, एक एक प्रश्न को अच्छे से देखिए कि किस तरह से प्रश्न इसमें social science में पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं और ध्यान से एक एक प्रश्न को अच्छे से समझ लेते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है। आपको यह बताना है शारीरिक शिक्षा का क्या उद्देश्य होता है, क्या मानसिक विकास करना या फिर शारीरिक विकास करना या मनोवैज्ञानिक विकास करना। देखिए दोस्तों, अगर आप शारीरिक शिक्षा के अंतर्गत केवल शारीरिक विकास को रखेंगे तो आपका जवाब गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि दोस्तों शारीरिक शिक्षा के अंतर्गत आपका मेंटल डेवलपमेंट भी आता है और फिजिकल डेवलपमेंट भी आता है और साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट भी आता है। तो इस प्रकार से दोस्तों जो शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए वह है आपका मानसिक विकास भी होना चाहिए, शारीरिक विकास भी होना चाहिए, मनोवैज्ञानिक विकास भी होना चाहिए। और इस तरह से आपका चौथा ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपयुक्त सभी होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह के प्रश्न दोस्तों पूछा जाता है, आप लोग ध्यान से देख लीजिए। बैडमिंटन से संबंधित खिलाड़ी कौन है, आपको यह बताना है। दीपा कर्माकर, पीवी सिंधु, सानिया मिर्जा या दुती चंद। आपका जवाब क्या होगा? आपका जवाब होगा पीवी सिंधु। ये जो है बैडमिंटन से संबंधित है। दीपा कर्माकर की बात करें दोस्तों तो दीपा कर्माकर किस खेल से संबंधित है? आपका जवाब होगा जिम्नास्टिक खेल से संबंधित है। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए सानिया मिर्जा किस खेल से संबंधित है तो आपका जवाब होगा टेनिस खेल से संबंधित है। यदि आपसे पूछा जाए दुती चंद किस खेल से संबंधित है तो आपका जवाब होगा ट्रैक और फील्ड खेल से संबंधित है। तो इस तरह से दोस्तों आपका इसमें पीवी सिंधु राइट आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अब देखेंगे, दालों में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आसान प्रश्न है। आपका जवाब होगा प्रोटीन पाया जाता है, सबसे ज्यादा प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट है, एलएसडी के सेवन से क्या होता है? आपका सही जवाब इसमें क्या होगा? आपका सही जवाब होगा मानसिक विभ्रम होता है। मानसिक विभ्रम यह कौन सा रोग है अभी हम आपको बता रहे हैं। पहले एलएसडी आप समझ जाइए। एलएसडी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों लीसर्जिक एसिड डाईएथिलेमाइड। क्या होता है? लीसर्जिक एसिड डाईएथिलेमाइड। दोस्तों यह जो है एक अर्धसंश्लेषित औषधि होती है। ठीक है, और इसका जो सेवन करता है वह व्यक्ति जो है अपना संतुलन खो देता है और वह आसपास के वातावरण से बिल्कुल भी अलग हो जाता है और वह ऐसी चीजें दोस्तों सोचने लगता है कि जिसका जो है वास्तविक जगत से कोई लेना देना ही नहीं होता है, और इसे ही हम मानसिक विभ्रम कहते हैं। ठीक है, तो एलएसडी के सेवन से दोस्तों क्या होता है? मानसिक विभ्रम होता है।
तो ध्यान से आप लोग इसे देख लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अच्छे से समझ लीजिए। व्यायाम का लाभ क्या होता है, देखिए यह भी प्रश्न पूछा गया है, आसान प्रश्न है। व्यायाम से क्या लाभ होता है? आप कहेंगे फुर्तीलापन भी आता है, सही है। रक्त प्रवाह में वृद्धि भी होती है, यह भी सही है। भूख लगती है, यह भी सही है। तो व्यायाम करना चाहिए, यह आपके शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक है। और आपका इसमें ऑप्शन डी, चौथा ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं अब। वृत्त आरेख उपयोगी है, किस लिए उपयोगी है? तो आपका जवाब क्या होगा? वृत्त आरेख दोस्तों आपका विभिन्न मात्राओं की तुलना करने के लिए उपयोगी है। ठीक है, किस लिए उपयोगी है? विभिन्न मात्राओं की तुलना करने के लिए उपयोगी है, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, सामाजिक विज्ञान में परीक्षा सुधार पर हाल ही का एनसीएफ आधार पत्रक बल देता है। तो सामाजिक विज्ञान में परीक्षा सुधार सुधार पर हाल ही में एनसीएफ आधार पत्र किस पर बल देता है? क्या यह लचीली व्यवस्था पर बल देता है बैठने के लिए? तो आप कहेंगे नहीं, यह गलत ऑप्शन है। परीक्षा निष्पादन पर भी यह बल नहीं देता, खुली पुस्तक परीक्षा पर भी बल नहीं देता, यह केवल जो है सतत आकलन पर बल देता है। ठीक है, सतत आकलन पर यह बल देता है। तो चौथा ऑप्शन आपका इसमें राइट है। इस तरह के प्रश्न भी सामाजिक अध्ययन में पूछे जाते हैं। सामाजिक अध्ययन शिक्षा का क्या उद्देश्य होना चाहिए, यह भी आसान प्रश्न है, इसे आप सभी लोग कर सकते हैं। आप कहेंगे सामाजिक अध्ययन शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए अच्छे नागरिक होना, सांस्कृतिक सांस्कृतिक विरासत का विकास करना, राष्ट्रीय एकता और अंतर्राष्ट्रीय समझ विकसित करना और उपयुक्त सभी। तो आपका सही जवाब क्या होगा? उपयुक्त सभी इसमें हो जाएगा। यह सामाजिक अध्ययन शिक्षा का उद्देश्य है। नेक्स्ट प्रश्न है, परियोजना कार्य महत्वपूर्ण होता है क्योंकि, क्यों महत्वपूर्ण होता है? इसलिए महत्वपूर्ण होता है क्योंकि करके सीखना दोस्तों सीखने का एक महत्वपूर्ण तरीका होता है। जो बच्चे करके सीखते हैं वो अच्छी तरीके से समझ पाते हैं, सीख पाते हैं और यह उनके लिए सीखने का एक अच्छा तरीका होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब 99 तक हो गया दोस्तों, अब 100 क्वेश्चन यहाँ से है, इसको भी ध्यान से देखिए। भारतीय बहुलतावादी समाज में सामाजिक विज्ञान की पाठ्यपुस्तकों को विवादास्पद मुद्दों से बचना चाहिए या फिर सरकार के विचारों को प्रदर्शित करना चाहिए या बहुसंख्यक की राय को प्रदर्शित करना चाहिए या सभी धर्मों और सामाजिक समूहों को शामिल करना और उनका प्रतिनिधित्व करना चाहिए। तो आपका जवाब यही होगा कि भारतीय बहुलतावादी समाज में सामाजिक विज्ञान की पाठ्यपुस्तकों को सभी धर्मों और सामाजिक समूहों को शामिल करना चाहिए और उनका प्रतिनिधित्व भी करना चाहिए। ठीक है, चलिए इंपॉर्टेंट प्रश्न सभी हैं, ध्यान से देख लीजिए। भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की किस घटना का चित्रण चक्र द्वारा हुआ है? किस घटना का चित्रण चक्र द्वारा हुआ है? तो आपका जवाब होगा प्रथम उपदेश द्वारा, ठीक है। तो प्रथम उपदेश इसमें आपका सही है, ठीक है। बात करें दोस्तों महाभिनिष्क्रमण की, तो महाभिनिष्क्रमण क्या होता है? आप कहेंगे महाभिनिष्क्रमण महात्मा बुद्ध के गृह त्याग करने की जो घटना है उसी को ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। तो यह भी आप लोग ध्यान से देख लीजिए। नेक्स्ट अब देखेंगे गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, इसकी पुष्टि किसके अभिलेख से होती है? आपको यह बताना है। देखिए हर्ष के अभिलेख, हर्ष के या अशोक या समुद्रगुप्त या पुलकेशियन द्वितीय। आपका जवाब क्या है? अशोक के अभिलेख से मिलता है, ठीक है। इसकी पुष्टि होती है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। किसके अभिलेख से? अशोक के अभिलेख से। इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका, अमरावती, सांची या बाघ? आपका जवाब क्या होगा? भीमबेटका आपका सही हो जाएगा, ठीक है। भीमबेटका की बात करें दोस्तों तो यह कहाँ स्थित है? यह जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। मध्य प्रदेश के किस जिले में? रायसेन जिले में स्थित है, ठीक है। और यह दोस्तों एक प्राचीन पुरास्थल है। इसमें क्या है दोस्तों, इसमें जो है आदि मानव द्वारा बनाए गए शैलचित्र हैं जो कि काफी प्रसिद्ध है, ठीक है। बात करें अगर सांची की दोस्तों तो सांची भी जो है, सांची का स्तूप भी काफी प्रसिद्ध है, यह भी मध्य प्रदेश में स्थित है। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में भी यह भी स्थित है और बेतवा नदी के तट पर यह स्थित है सांची। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, आत्मीय सभा की स्थापना इनमें से किसने की थी? आपको यह बताना है। एम जी रानाडे, देवेंद्र नाथ टैगोर, राजा राम मोहन राय या आत्माराम पांडुरंग। आपका सही जवाब होगा राजा राम मोहन राय। आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। तो इसे आप लोग ध्यान से देख लीजिए। किसके वायसराय काल में भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, लॉर्ड रीडिंग, लॉर्ड कर्जन या लॉर्ड चेम्सफोर्ड? आपका सही जवाब होगा दोस्तों लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय में ही भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई थी। अगर बात करें दोस्तों लॉर्ड कर्जन की, तो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। तो बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें चल रही हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर करिए और कमेंट में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। इनमें से किस मुगल सम्राट ने राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था? बहादुर शाह प्रथम, शाह आलम प्रथम, शाह आलम द्वितीय या अकबर द्वितीय? तो आपका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? अकबर द्वितीय, ठीक है। अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हिंदू विधवा विधवा पुनर्विवाह अधिनियम निम्न में से किस वर्ष पारित हुआ था?
तो आपका सही जवाब क्या होगा इसमें? 1856 में पारित किया गया था। इंपॉर्टेंट है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 में पारित किया गया था। चलिए नेक्स्ट देखेंगे अब आपका 107 क्वेश्चन हो गया है, 108 से यहाँ पे है। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासक कौन था, आपको यह बताना है। शेरशाह सूरी, अकबर, जहांगीर या औरंगजेब। आपका जवाब क्या होगा दोस्तों? आपका जवाब होगा अकबर। ठीक है, अगर दोस्तों अकबर के शासन की बात करें कि इसका शासनकाल कब से कब तक है, तो आप क्या बताएंगे? आपका जवाब होगा दोस्तों 1556 से लेकर के 1556 ईस्वी से लेकर के 1605 तक का जो समय है वह अकबर का शासनकाल होता है। ठीक है, तो अकबर का शासनकाल का समय सोलह पंद्रह सौ छप्पन से 1605 तक है। और अगर आपसे जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की बारे में पूछा जाए तो आपका जवाब होगा 1600। ठीक है, तो इस, इस तरह से दोस्तों आपका इसमें अकबर सही हो जाएगा। शेख निजामुद्दीन औलिया इनमें से किस सूफी संत के शिष्य थे? आपका जवाब क्या होगा इसमें? आपका जवाब होगा बाबा फरीदुद्दीन गंजे सकर। चलिए नेक्स्ट अब देखेंगे, इन बादशाहों में से कलंदर के नाम से कौन विख्यात था? अकबर, बाबर, हुमायूं, शाहजहां। आप सभी को पता है कलंदर किसे कहा जाता है? बाबर को कहा जाता है। ठीक है, बाबर को कलंदर के नाम से भी जाना जाता है। बाबर की बात करें दोस्तों तो यह जो है मुगल साम्राज्य का संस्थापक था। किसका संस्थापक था? मुगल साम्राज्य का संस्थापक था। और इसका जो शासनकाल है वह 1526 से लेकर के 1530 तक है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, तो काफी इंपॉर्टेंट चीजें चल रही हैं, आप लोग ध्यान से देखते चलिए। निम्नलिखित में से किस राज्य में 2011 की जनगणना में जनसंख्या का ह्रास अभिलिखित हुआ है? तो आपका जवाब क्या होगा? मणिपुर, उत्तर प्रदेश, बिहार या नागालैंड। आपका सही जवाब होगा नागालैंड में। 2011 की जनगणना के अनुसार नागालैंड में दोस्तों जनसंख्या का ह्रास अभिलिखित हुआ है। नेक्स्ट है, हैदराबाद किस नदी पर स्थित है? गोदावरी, मूसी, महानदी, कृष्णा। आप सभी को पता है हैदराबाद मूसी नदी के किनारे स्थित है। तो यह भी आप लोग अच्छे से देख लीजिए, तैयार कर लीजिए। कोयला एक उदाहरण है, किसका उदाहरण है? रूपांतरित शैल का, आग्नेय शैल का या अवसादी शैल का। आपका जवाब होगा कोयला जो है एक अवसादी शैल का उदाहरण है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, वे दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है, तो आपका जवाब क्या होगा? दो ऐसे ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है तो वो हैं आपके बुध और शुक्र। इन दोनों ग्रह के कोई भी उपग्रह नहीं है। इसे दोस्तों आप सभी लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है लक्षद्वीप समूह। लक्षद्वीप द्वीप समूह कहाँ स्थित है आपको बताना है। अरब सागर में, बंगाल की खाड़ी में या प्रशांत महासागर में या हिंद महासागर में। तो दोस्तों आपका सही जवाब क्या होगा इसमें? आपका सही जवाब होगा लक्षद्वीप अरब सागर में स्थित है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को विश्व का फलोद्यान कहा जाता है? तो आपका जवाब क्या होगा? विश्व का फलोद्यान दोस्तों भूमध्य सागरीय क्षेत्र को विश्व का फलोद्यान कहा जाता है। नेक्स्ट देखेंगे अब, निम्नलिखित में से किसे संसार की छत कहते हैं? यह भी काफी इंपॉर्टेंट है, प्रसिद्ध है यह क्वेश्चन। तो पामीर, अरावली, सतपुड़ा या म्यांमार। तो देखिए पामीर का जो पठार है, पामीर, इसे जो है संसार की छत कहा जाता है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है? तो आपको पता है संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा मरुस्थल। यह कहाँ स्थित है दोस्तों? अगर यह आपसे पूछा जाए तो आपका जवाब होगा अफ्रीका में स्थित है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न अब हम देखेंगे। 119वां प्रश्न यहां से है, पाकल दुल पन बिजली ऊर्जा परियोजना कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर, झारखंड, उत्तराखंड या कर्नाटक? आपका सही जवाब होगा इसमें जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगर आपसे पूछा जाए जम्मू कश्मीर के किस जिले में स्थित है तो आपका जवाब होगा जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी एक रोपड़ फसल नहीं है? तो रोपड़ फसल इसमें देखिए चाय, कॉफी, रबड़, ये तीनों दोस्तों रोपड़ फसल है। लेकिन जो गेहूं है यह आपका रोपड़ फसल नहीं है क्योंकि इसकी बुआई होती है, इसमें जो है रोपाई का काम गेहूं में नहीं होता है। ठीक है, तो तीसरा ऑप्शन आपका इसमें सही है। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नाटो एन ए टी ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लंदन में, ब्रुसेल्स में, न्यूयॉर्क में, पेरिस में। तो आपका सही जवाब क्या होगा? ब्रुसेल्स में स्थित है दोस्तों। तो नाटो के बारे में थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए। नाटो के फुल फॉर्म की बात करें दोस्तों तो इसे इंग्लिश में नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? फिर से सुनिए, नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन बोला जाता है। हिंदी में दोस्तों इसे उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन के नाम से जानते हैं, जाना जाता है। ठीक है, और दोस्तों यह जो है एक सैन्य संगठन है। अगर इसकी स्थापना के बारे में आपसे पूछा जाए तो आपका जवाब होगा उन्नीस सौ उनचास में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, तो यह भी आप लोग ध्यान से देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट अब देखेंगे, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? तो ये आप सभी को पता होगा, 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान की प्रस्तावना का भाग नहीं है? तो संघात्मकता यह जो है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इसका उल्लेख नहीं है। और तीनों ऑप्शन देखिए, प्रजातांत्रिक, धर्मनिरपेक्षता और समाजवाद, यह जो है संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित है। नेक्स्ट है, सामाजिक अध्ययन के शिक्षण में सबसे महत्वपूर्ण सहायक साधन कौन सा है? तो देखिए इसमें दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण की बात कर बात कर रहा है तो आप कार्य निर्धारण तो नहीं होगा, व्याख्यान नहीं होगा, वाद विवाद भी नहीं होगा। सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण है वह होता है श्रव्य और दृश्य। ठीक है, सब श्रव्य साधन और दृश्य साधन जो होते हैं यह जो है सबसे अच्छा महत्वपूर्ण साधन है शिक्षण में।
नेक्स्ट है, उच्च प्राथमिक स्तर पर कौन सा विषय सामाजिक अध्ययन में सम्मिलित नहीं है? तो आप कहेंगे इतिहास तो सम्मिलित है, राजनीति शास्त्र भी सम्मिलित है, भूगोल भी सम्मिलित है, लेकिन दर्शन शास्त्र यह जो है सामाजिक विषय में सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो आपका जवाब होगा दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे और डॉक्टर सच्चिदानंद ये अस्थायी अध्यक्ष थे। तो यह भी आप लोग जानते रहिए। चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके समस्त कार्य किसके द्वारा किए जाते हैं? राज्यपाल द्वारा या प्रधानमंत्री या उपराष्ट्रपति या भारत का मुख्य न्यायाधीश? आपका जवाब होगा दोस्तों, अगर राष्ट्रपति नहीं है, अनुपस्थित है, तो उनके समस्त कार्य कौन करेगा? उपराष्ट्रपति करेगा। इसे आप लोग ध्यान से देख लीजिए, याद रखिए इसे। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें चल रही है दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में बताइए निम्नलिखित में से किस नाभिकीय संधि का भारत सदस्य नहीं है। तो आपका जवाब क्या होगा? नहीं, यहाँ पे देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किस नाभिकीय संधि का भारत सदस्य है यह पूछा गया है। तो आपका जवाब होगा पीटीबीटी। पीटीबीटी का सदस्य जो है भारत है। दोस्तों पीटीबीटी क्या है इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। पीटीबीटी का जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों उसे हम पार्शियल टेस्ट बैन ट्रिटी के नाम से जानते हैं। फिर से एक बार सुन लीजिए, पार्शियल टेस्ट बैन ट्रिटी के नाम से जानते हैं। हिंदी में इसे हम क्या कहते हैं? आंशिक परीक्षण निषेध संधि। क्या बोला जाता है? आंशिक परीक्षण निषेध संधि के नाम से जानते हैं। और यह प्रभाव में कब आया दोस्तों? उन्नीस सौ तिरसठ में यह प्रभाव में आया। इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें जो है यह जो है वायुमंडल से लेकर बाह्य अंतरिक्ष और भूमिगत जल में परमाणु अस्त्र के परीक्षण पर प्रतिबंध के लिए यह जाना जाता है। प्रतिबंध के लिए यह एक संधि है दोस्तों, ठीक है। तो इसे भी आप लोग ध्यान से देख लीजिए, समझ लीजिए। हाल ही में कहां शांति स्थापना हेतु भारतीय सैनिकों को संयुक्त राष्ट्र पदक मिला है? आपका जवाब होगा दक्षिण सूडान में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र संघ का अभिकरण नहीं है? तो आप देखेंगे दोस्तों इसमें विश्व स्वास्थ्य संगठन, खाद्य कृषि संगठन और ये सब तो हैं इसके अभिकरण संयुक्त राष्ट्र संघ के, लेकिन आपका जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है यह जो है संयुक्त राष्ट्र संघ का अभिकरण नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की बात करें दोस्तों तो अगर इसका मुख्यालय आपसे पूछा जाए तो इसका मुख्यालय है द हेग में है, ठीक है। और अगर आपसे जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन मतलब कि डब्ल्यू एच ओ के बारे में पूछा जाए कि इसका मुख्यालय कहाँ है तो आपका जवाब होगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है, जिनेवा में इसका मुख्यालय है। और आपसे अगर खाद्य और कृषि संगठन के बारे में पूछा जाए कि इसका मुख्यालय कहाँ है तो आपका जवाब होगा रोम या इटली में स्थित है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट है, कौन सा उर्वरक किसान खाद के नाम से जाना जाता है? तो आपका जवाब क्या होगा? आपका जवाब होगा कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को किसान खाद के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट पूछा गया है, एक हेक्टेयर सेंटीमीटर में पानी की कुल मात्रा कितनी होती है? आपका जवाब होगा एक लाख लीटर होती है। एक हेक्टेयर सेंटीमीटर में एक लाख लीटर पानी की मात्रा होती है, इसे आप लोग याद रखिएगा। केला का कायिक प्रवर्धन अगर आपसे पूछा जाए तो आपका जवाब होगा केला का जो कायिक प्रवर्धन होता है वह सकर द्वारा होता है, पत्ती द्वारा, बीज द्वारा, तने द्वारा नहीं होता है, सकर द्वारा होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरक तीव्र आर्द्रताग्राही होता है? तो इसमें आपका सही जवाब क्या होगा आप लोग बताइए। इसमें आपका सही जवाब होगा यूरिया। यूरिया जो है दोस्तों यह जो है तीव्र आर्द्रताग्राही होता है। नेक्स्ट है, खेत में हरी खाद वाली फसल की पलटाई की उपयुक्त अवस्था कौन सी है? आसान प्रश्न है, इसको आप कर सकते हो। फूल आने के बाद की अवस्था, क्या फूल आने के बाद की अवस्था होगी या नहीं होगी? प्रारंभिक अवस्था या परिपक्व अवस्था? आपका सही जवाब क्या होगा इसमें? फूल आने से पूर्व की जो अवस्था होती है, ठीक है। तो खेत में हरी खाद वाली फसल की पलटाई की जो उपयुक्त अवस्था है दोस्तों वह फूल आने से पहले की जो अवस्था होती है वह सबसे ज्यादा उपयुक्त होता है। फल के रस में चीनी की सांद्रता किससे मापी जाती है? तो आपका जवाब होगा रिफ्रैक्टोमीटर द्वारा मापी जाती है चीनी की सांद्रता, ठीक है। नेक्स्ट है, जेली बनाने में पेक्टिन का प्रमुख कार्य क्या है? दोस्तों इसको भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जेली बनाने में दोस्तों पेक्टिन का जो प्रमुख कार्य है वह है फलों के रस का थक्का बनाना। फलों के रस का थक्का किससे बनता है? पेक्टिन से बनता है। टमाटर का लाल रंग किस रंजक के कारण होता है आपको बताना है। तो आपको आपका जवाब क्या होगा इसमें? आपका जवाब होगा लाइकोपीन के कारण टमाटर का रंग लाल होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नींबू का फल प्रचुर होता है तो क्या होता है? सिट्रिक अम्ल का। नींबू के फल में क्या होता है? सिट्रिक अम्ल की मात्रा मात्रा होती है, प्रचुर मात्रा में होती है। और टार्टरिक अम्ल की बात करें दोस्तों, या फिर टार्टरिक अम्ल की बात करें तो यह जो है अंगूर, केला, इमली जैसे फलों में पाया जाता है। और एस्टिक अम्ल आपका सिरके में पाया जाता है। तो यह भी आप लोग याद रखिएगा। केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला अगर आपसे पूछा जाए तो आपका जवाब होगा नागपुर में स्थित है। केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? नागपुर में स्थित है। अचल स्वर कौन से हैं आपको यह बताना है। अचल स्वर दोस्तों कौन होते हैं? अचल स्वर ऐसे स्वर होते हैं जिनका एक निर्धारित स्वरूप होता है, मतलब जिसका कोई भी स्वर विकृत नहीं किया जा सकता है, उसे हम अचल स्वर के नाम से जानते हैं। इसमें आपका स और प जो है ये जो है अचल स्वर सर हो, स्वर होते हैं, ठीक है। स और प इन्हें जो है विकृत नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है, राग यमन किस थाट से उत्पन्न है? आपका जवाब होगा कल्याण थाट से उत्पन्न है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, संगीत में समान गति के सतत प्रवाह को क्या कहते हैं? तो आप सबको पता है यह संगीत में जो समान गति, गति के सतत प्रवाह होता है उसे लय कहते हैं। क्या कहते हैं? लय। नेक्स्ट है, गा मा पा किस राग का स्वर समूह है? तो आपका जवाब क्या होगा दोस्तों इसमें? आपका जवाब होगा राग बिहाग का स्वर समूह है। नेक्स्ट पूछा जाए, झंडा गान विजयी विश्व तिरंगा प्यारा के रचयिता कौन है? तो आपका जवाब होगा श्यामलाल गुप्ता पार्षद। ये वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, थायराइड से निकलने वाला हार्मोन कौन सा है? तो आपका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? आपका जवाब होगा थायराक्सिन। थायरा थायराक्सिन जो है यह थायराइड से निकलने वाला हार्मोन है। इससे क्या होता है दोस्तों? इससे जो है हृदय गति एवं रक्तचाप का नियंत्रण होता है, या कह सकते हैं यह जो है हृदय गति एवं रक्तचाप का नियंत्रण करता है। तो इसे भी आप लोग ध्यान से देख लीजिए। जल के माध्यम से भोजन पकाने की विधि निम्नलिखित में से कौन सी है? तो आपका जवाब होगा इसमें उपयुक्त सभी, उबालना, स्टूइंग, ये सभी जो है जल के माध्यम से भोजन पकाने की विधि है। ठीक है, दो प्रश्न और बचे हुए हैं, दो तीन, इनको भी देख लेते हैं जल्दी से। इसमें देखिए, ढोकला बनाने में प्रयुक्त विधि कौन सी है? तो ढोकला बनाने में जो प्रयुक्त विधि है दोस्तों वह है खमीरीकरण की विधि। चलिए नेक्स्ट है, दो से दो वर्ष से छह वर्ष की आयु को क्या कहते हैं? तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा दोस्तों आपको। इसमें देखिए, अगर जो है जीरो से छह वर्ष आपसे पूछता तो आपका जवाब होता शैशवावस्था, ठीक है, और छह से बारह का जो समय है वह बाल्यावस्था है। लेकिन दोस्तों यह भी ध्यान रखिए, दो से लेकर छह वर्ष या कहीं कहीं लिखा है तीन से लेकर छह वर्ष जो होता है वह पूर्व बाल्यावस्था की श्रेणी में आता है। किसमें आता है? पूर्व बाल्यावस्था की श्रेणी में आता है। लेकिन यहाँ पे पूर्व बाल्यावस्था नहीं लिखा गया है, केवल बाल्यावस्था लिखा गया है, तो यही ऑप्शन इसमें सही होगा। यह विवादित क्वेश्चन था, इसमें जो है कॉमन अंक दिया गया था। तो यहाँ पे जो सिर्फ बाल्यावस्था लिखा है दोस्तों, इसमें पूर्व बाल्यावस्था होना चाहिए था। और लास्ट प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, जल प्रदूषण का कारण क्या है? तो आपका जवाब होगा मनुष्य के क्रियाकलाप भी इसका कारण है, बढ़ती हुई जनसंख्या भी है और कीटनाशक भी है। तो इस तरह से आपका उपयुक्त सभी इसमें सही हो जाएगा। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर लिखकर बताइए। अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।